BUDHHI KA CHAMATKAR। किसी गांव में हरबू नाम का एक गरीब हज्जाम रहता था। एक दिन में केवल उसे उतने ही पैसे मिलते थे कि केवल चावल खरीद सकता था, दाल नहीं। घर जाकर क्या कहेगा, आज फिर उसके बीवी बच्चों को भूखे पेट सोना पड़ेगा। इसी उधेड़ बुन में वो घर को लौट रहा था। आज घर जाने का मन ही नहीं कर रहा था उसका। घर की राह के बीच एक जंगल पड़ता था। अक्सर लोग शाम को उस रास्ते से जाने से कतराते थे, पर उस दिन हरबू घर की चिंता में सोचते सोचते न जाने कब उस जंगल के बीच पहुंच गया, उसे पता ही नहीं चला। उसका ध्यान तब टूटा जब अचानक एक भूत उसके सामने आ गया। वो उसकी गर्दन पकड़कर बोला, बहुत दिनों बाद आज अच्छा खाना मिला है, आज तो दावत होगी। हरबू उस भूत को देखकर पहले तो डरा, फिर कुछ सोचकर के उसके बाद उसके बीवी बच्चों का क्या होगा। वो हिम्मत करके भूत से भी ज्यादा तेज आवाज में चिल्लाते हुए बोला, दावत? दावत तो आज मेरी होगी। केवल एक भूत पकड़ा था, सोच रहा था कि इस एक भूत से मेरा क्या होगा। अच्छा हुआ जो तुम मिल गए। हरबू की बात सुनकर भूत सोचने लगा कि ये कौन सा बड़ा भूत है जो भूतों को ही खाता है। हरबू ने अपने थैले से हज्जाम वाला शीशा निकालकर भूत को दिखाया और बोला, देख, एक भूत इसमें बंद है, अब तुझे भी इसमें बंद करूंगा, फिर घर जाकर दावत उड़ाऊंगा। शीशे में अपनी शक्ल देखकर उसे दूसरा भूत समझकर वो भूत हाथ जोड़कर हरबू से बोला, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हें बहुत धन दौलत दूंगा। हरबू भूत को हड़काते हुए बोला, उस धन दौलत से क्या होगा, वो तो मेरे पास भी है। भूत बोला, अच्छा तो मैं तुम्हें ऐसे जादुई सोने के सिक्के दूंगा जो कभी खत्म नहीं होंगे, जितने खर्च करोगे उतने बढ़ जाएंगे। ये सुनकर हरबू बोला, अच्छा दिखा कैसे हैं तेरे जादुई सिक्के। भूत भागकर जादुई सिक्के ले आया और हरबू को देते हुए बोला, इन्हें ले लो और मुझे छोड़ दो। सिक्के लेकर हरबू बोला, अच्छा ठीक है, जा, तुझे छोड़ दिया। हरबू की बात सुनकर भूत वहां से नौ दो ग्यारह हो गया। हरबू जादुई सिक्के लेकर बाजार गया और खाने पीने का सारा सामान लेकर खुशी खुशी घर की ओर लौट पड़ा।